Prompt company ने एक इनिशिएटिव लेकर एक ऐसा स्मार्ट मिल्क एनालाइज़र बनाया है, जिसका कैलिब्रेशन सिर्फ मोबाइल ऐप से होता है, ताकि आप मैनुअल एरर्स को कम करके प्रॉपर कैलिब्रेशन कर सकते हैं। अब हम इस कैलिब्रेशन प्रोसेस का वीडियो देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास चार रेफरेंस सैंपल्स हैं। पहले सैंपल की फैट वैल्यू है तीन पॉइंट तीन चार, एस एन एफ वैल्यू है आठ पॉइंट सात दो। दूसरे सैंपल की फैट वैल्यू है छः पॉइंट तीन दो, एस एन एफ वैल्यू है आठ पॉइंट आठ शून्य। तीसरे सैंपल की फैट वैल्यू है सात पॉइंट आठ नौ, एस एन एफ वैल्यू है नौ पॉइंट पाँच सात। और चौथे सैंपल की फैट वैल्यू है नौ पॉइंट एक चार और एस एन एफ वैल्यू है दस पॉइंट शून्य पाँच। अब हम Prompt की ये मोबाइल ऐप जो कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन में चल सकती है, उस पर पहले रेफरेंस सैंपल की वैल्यू को डालेंगे। उसके लिए कैलिब्रेशन मोड में जाएंगे और एक एक करके चारों सैंपल्स की वैल्यू मोबाइल एप्लीकेशन में डालेंगे। अब हम चारों सैंपल्स का एक एक करके मशीन में टेस्टिंग करेंगे। टेस्टिंग करने के लिए पहले सैंपल्स को अच्छे से हिला लें ताकि सही तरीके से मिक्स हो जाए और उसको 10 सेकेंड के लिए स्टरर करना भी ज़रूरी है ताकि उसके अंदर जो एयर बबल्स हों वो निकल जाए। स्टरर होने के बाद ही सैंपल्स को मशीन में टेस्टिंग के लिए लोड करें। टेस्टिंग के लिए सैंपल्स को मशीन पर लोड करने के बाद ओके बटन दबाएं। मशीन में सारे रिजल्ट्स टाइम और डेट के साथ अपने आप स्टोर होते हैं। आप देख सकते हैं कि पहले सैंपल का रिज़ल्ट मशीन दिखा रहा है और जो हाईलाइट हो रहा है उसमें उसकी रेफरेंस वैल्यू भी दिख रही है। अब हम दूसरे सैंपल को टेस्टिंग के लिए मशीन में लोड करेंगे। टेस्टिंग ख़त्म होते ही हमें उसका रिज़ल्ट मिल जाएगा।
आप देख सकते हैं कि टेस्टिंग के बाद मशीन फैट 6.65 दिखा रहा है और एस एन एफ 9.25 है। अब हम तीसरा सैंपल लोड करेंगे और रिज़ल्ट देखेंगे। यहाँ तीसरे सैंपल के रिज़ल्ट में फैट 8.28 और एस एन एफ 10.03 है और उसकी रेफरेंस वैल्यू 7.89 फैट और S N F reference value 9.57 है। अब हम चौथा सैंपल लोड करके देखेंगे। यहाँ चौथे सैंपल के रिज़ल्ट में फैट 9.60 और एस एन एफ 10.64 है और उसकी रेफरेंस वैल्यू फैट 9.14 और एस एन एफ वैल्यू 10.05 है। हम अब सैम्पलिंग मोड से बाहर निकलकर कैलकुलेशन मोड में जाएंगे। आप देख सकते हैं कि मशीन कैलिब्रेशन के लिए रेडी है। हमारे पास मोबाइल ऐप में रेफरेंस का डेटा पहले से ही मौजूद है और अब मशीन ने जो सैम्पलिंग किया उसका डेटा ऐप में ब्लूटूथ डोंगल से लेंगे। आप स्क्रीन पर मशीन के एक्चुअल रिज़ल्ट और रेफरेंस वैल्यू दोनों का डेटा देख सकते हैं। यहाँ पर जो वैल्यू दिख रही है वो रेफरेंस वैल्यू है और नीचे बड़े अक्षरों में एक्चुअल वैल्यू है। ये सैंपल एक का रिज़ल्ट है, ये सैंपल दो का रिज़ल्ट है, ये सैंपल तीन का और ये सैंपल चार का रिज़ल्ट है। अगर एक्चुअल और रेफरेंस वैल्यू का डिफरेंस पॉजिटिव होगा तो हरे अक्षरों में और अगर डिफरेंस नेगेटिव होगा तो लाल अक्षरों में दिखेगा।
यहाँ पर आपको बता दूं कि ऑपरेटर को कोई भी कैलकुलेशन करना नहीं है, सारे कैलकुलेशन मोबाइल ऐप अपने आप ही करके देगा। हमारा कैलकुलेशन परफॉर्म हो चुका है। यहाँ पर सबसे ऊपर रेफरेंस मशीन नंबर, मशीन का टाइप, जिसका कैलिब्रेशन करना है उसका नंबर दिखा रहा है। नीचे की स्क्रीन तीन भागों में विभाजित की हुई है। पहले ऊपर जो वैल्यू दिख रही है वो स्लोप और इंटरसेप्ट की पुरानी वैल्यू और पुरानी एक्यूरेसी दिख रही है। उसके नीचे स्लोप और इंटरसेप्ट की नई वैल्यू और नई एक्यूरेसी दिख रही है और सबसे नीचे जो दिख रही है वो बायस यानी कि सिर्फ इंटरसेप्ट की नई वैल्यू और नई एक्यूरेसी है। आपको बता दूं कि पुरानी फैट की एक्यूरेसी शून्य पॉइंट चार शून्य और एस एन एफ की एक्यूरेसी शून्य पॉइंट चार छः थी, जो मान्य न होने के कारण हमने कैलिब्रेशन किया था। और अगर हम बायस से कैलिब्रेट करते हैं तो फैट की एक्यूरेसी शून्य पॉइंट शून्य पाँच और एस एन एफ की एक्यूरेसी शून्य पॉइंट एक शून्य आएगी। और अगर स्लोप और इंटरसेप्ट से कैलिब्रेट करेंगे तो फैट की एक्यूरेसी शून्य पॉइंट शून्य छः और एस एन एफ की एक्यूरेसी शून्य पॉइंट शून्य पाँच आएगी, जो ज़्यादा अच्छी है। तो हम यहाँ पर स्लोप और इंटरसेप्ट तरीके से मशीन को कैलिब्रेट करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि मशीन कैलिब्रेट हो चुका है।